लो दोस्तों, आज हम कुछ ऐसी एक्सरसाइज देखने वाले हैं जिनको करके आप आराम से सिर्फ़ दो हफ्तों में ही अपनी कमर को पतला कर सकते हैं। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि कमर पर बढ़ा हुआ फैट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है और ऐसे में जब फिटिंग वाले कपड़े पहनते हैं तब ये अलग से ही दिखने लगता है। इसलिए कमर का फैट कम करना और उसे अच्छी शेप में लाना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप भी अपनी कमर पर बढ़े हुए फैट से परेशान हैं और पतली कमर पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसी एक्सरसाइज बताने वाले हैं जिनको रोज़ाना घर पर करके आप पतली कमर पा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि वो एक्सरसाइज कौन-कौन सी हैं और आपको उनको कैसे करना है। Number one, side plank exercise. दोस्तों, इस एक्सरसाइज से आपकी कमर बिल्कुल पतली हो जाती है और साथ ही आपकी बॉडी फ्लेक्सिबल भी बनती है। अब देखते हैं कि आपको इस एक्सरसाइज को करना कैसे है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले आप जमीन पर एक मैट बिछाकर बिल्कुल सीधे लेट जाएँ। अब आपको अपनी बॉडी को एक तरफ को करना है। उसके बाद आप अपने हाथों की कोहनी और पैरों के पंजे और अपने शरीर को ऊपर में हवा में उठा लें और अपना बाहर वाला हाथ आप अपनी कमर पर रख लें। ध्यान रहे कि आपके दोनों पैर आपस में मिले होने चाहिए और आपको उनको एक दूसरे के ऊपर रखना है। अब आप साइड प्लैंक वाली पोजीशन में आ गए हैं। इसके बाद आपको अपनी बाहर वाली कोहनी को मोड़ते हुए जमीन की तरफ ले जाना है और फिर उसे वापस ऊपर लेकर आना है और ऐसे ही आपको इस एक्सरसाइज को करते जाना है। एक साइड से इस एक्सरसाइज को करने के बाद फिर आपको दूसरी साइड से भी इस एक्सरसाइज को करना है। इस एक्सरसाइज को आप दोनों साइड से 45-45 सेकंड्स तक करें और फिर 10-10 सेकंड्स का रेस्ट लें और फिर आप दूसरी एक्सरसाइज शुरू कर दें और फिर एक हफ्ते बाद इस एक्सरसाइज को आप एक मिनट तक के लिए कर सकते हैं। Number two, lateral pull exercise. दोस्तों, बॉडी फैट को कम करने के लिए ये एक्सरसाइज भी काफी अच्छी है और इसे जिम में भी अक्सर करवाया जाता है, लेकिन आप इसे घर पर बिना किसी इक्विपमेंट के भी कर सकते हैं और ये कमर के लिए काफी अच्छी एक्सरसाइज है। अब देखते हैं कि इस एक्सरसाइज को आपको कैसे करना है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए भी सबसे पहले आप सीधे खड़े हो जाएं और ध्यान रहे कि आपका सर, कंधे और कमर बिल्कुल सीधी रहनी चाहिए। अब आपको अपने दोनों हाथों को मोड़कर ऊपर रखना है और फिर उनको नीचे लेकर आना है, जैसे आप ऊपर से किसी रस्सी को खींच रहे हो, और इसी तरह से आपको इस एक्सरसाइज को करते जाना है। इस एक्सरसाइज को भी आपको 45 सेकंड्स तक करना है और फिर 10 सेकंड का रेस्ट लेकर आपको अगली एक्सरसाइज करनी है। फिर एक हफ्ते बाद आपको इस एक्सरसाइज को बढ़ाकर एक मिनट के लिए करना है।
Number three, knee tuck crunches exercise. दोस्तों, ये एक्सरसाइज भी आपके साइड फैट को कम करने के लिए काफी असरदार है और साथ ही इस एक्सरसाइज का असर आपके पेट और टांगों पर भी होता है। अब देखते हैं कि इस एक्सरसाइज को आपको करना कैसे है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले आप जमीन पर एक मैट बिछाकर बैठ जाएं और अब अपने दोनों पैरों को बिल्कुल सीधा करके और आपस में जोड़कर रख लें। अब आपको अपने पैरों को घुटनों से मोड़ते हुए ऊपर की तरफ लाना है और फिर सीधे कर लेना है। और ऐसा करते समय आपके पैर हवा में ही रहने चाहिए, यानी कि जमीन से थोड़ा ऊपर। इसके अलावा आपको अपनी अपर बॉडी को भी ऊपर नीचे करते जाना है। इस तरह से आपको इस एक्सरसाइज को 10 बार करना है। इस एक्सरसाइज को करते समय आपको अपनी टमी पर एक स्ट्रेच जैसा महसूस भी होगा और इस एक्सरसाइज को करने के बाद आप 10 सेकंड का रेस्ट लेंगे और फिर दूसरी एक्सरसाइज शुरू कर देंगे। और फिर एक हफ्ते बाद आपको इस एक्सरसाइज को बढ़ाकर 20 बार करना है। Number four, cobra pose exercise. दोस्तों, इस एक्सरसाइज को भुजंगासन के नाम से भी जाना जाता है। इस एक्सरसाइज से भी आपके पेट की कोर मसल स्ट्रेंथन होती है, जिससे कि बेली फैट और कमर का फैट कम होता है और साथ ही पूरे शरीर का फैट भी कम होता है। अब देखते हैं कि इस एक्सरसाइज को आपको करना कैसे है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले जमीन पर एक मैट बिछाकर उल्टा लेट जाएं और अपने दोनों पैरों को आपस में जोड़ लें। अब अपने दोनों हाथों की मदद से अपनी अपर बॉडी को ऊपर उठाएं और पीछे की तरफ लेके जाने की कोशिश करें। इससे आपके दोनों हाथों पर सारा वजन आएगा। ध्यान रहे कि आपको अपने पैर साथ में मिलाकर ही पीछे रखने हैं। कुछ देर तक इस पोजीशन में रहें और उसके बाद नॉर्मल पोजीशन में आ जाएं। इस एक्सरसाइज को आपको रोजाना 10 बार करना है और फिर एक हफ्ते बाद आपको इसे बढ़ाकर 15 बार करना है। इस एक्सरसाइज के बाद भी आपको 10 सेकंड का रेस्ट लेकर फिर अगली एक्सरसाइज करनी है। Number five, V ups exercise. दोस्तों, पेट की कोर मसल्स को मजबूत करने और फैट को कम करने के लिए ये एक्सरसाइज काफी अच्छी है। हो सकता है कि शुरू-शुरू में आपको ये करने में मुश्किल लगे, लेकिन कुछ समय के बाद आप इसे आसानी से कर पाएंगे और इसे करने से कमर का फैट आसानी से कम होता है। अब देखते हैं कि आपको इस एक्सरसाइज को कैसे करना है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले आप जमीन पर एक मैट बिछाकर सीधा लेट जाएं। अब आपको अपनी बॉडी को वी शेप में लेकर आना है। ऐसा करने के लिए पहले आप अपने दोनों पैरों को जोड़ लीजिए और फिर उसके बाद उसे साथ में ऊपर लेकर जाइए और उसी समय अपनी अपर बॉडी को भी जमीन से ऊपर उठाएं ताकि आपकी बॉडी वी शेप में आ जाए। आपको इस पोजीशन में थोड़े समय के लिए रहना है और फिर वापसी नॉर्मल पोजीशन में आ जाना है। शुरुआत में इस एक्सरसाइज को 10 बार करें और फिर एक हफ्ते बाद आपको इसे बढ़ाकर 15 बार करना है। ध्यान रहे कि इस एक्सरसाइज को करते समय आपके पेट की कोर मसल बिल्कुल टाइट होनी चाहिए, जिससे कि इस एक्सरसाइज का ज्यादा असर होगा।
इस एक्सरसाइज के बाद भी आपको 10 सेकंड का रेस्ट लेकर फिर लास्ट एक्सरसाइज करनी है। नंबर सिक्स, साइड क्रंचेस। दोस्तों, आपकी कमर के फैट को कम करने और अपनी कोर मसल को स्ट्रॉन्ग करने के लिए यह एक्सरसाइज भी काफी इफेक्टिव है। साथ ही इस एक्सरसाइज का असर आपके बैक के फैट पर भी पड़ता है और वो भी इससे कम होता है। अब देखते हैं कि इस एक्सरसाइज को आपको करना कैसे है। इसे करने के लिए सबसे पहले आप जमीन पर एक मैट बिछाकर सीधे लेट जाएं। अब अपने दोनों पैरों को घुटनों से मोड़कर जमीन पर रख लें और अपने दोनों हाथों को दोनों तरफ सीधा करके रख लें। अब आपको अपनी कमर को जमीन से ऊपर उठाना है और फिर अपने दोनों हाथों को आपस में मिला लें, लेफ्ट राइट लेकर जाना है। इसके साथ ही आपकी कमर भी दोनों तरफ ट्विस्ट होगी और उसके बाद आपको वापस नीचे आ जाना है। इस तरह से आपको इस एक्सरसाइज को करते जाना है। इस एक्सरसाइज को आपको 10 बार करना है और फिर एक हफ्ते बाद आप इस एक्सरसाइज को 15 बार करें। तो दोस्तों, ये हैं कुछ ऐसी एक्सरसाइज जिनको रोजाना करके आप अपनी कमर को सिर्फ दो हफ्तों में ही पतला कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आप इन सभी एक्सरसाइज को जरूर फॉलो करेंगे और साथ ही हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे और आप हफ्ते में दो बार एंटरटेन होना चाहते हैं तो हमारे चैनल हेल्थ एंड जॉय को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़ी अपडेट्स मिलती रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।